मास्क मत निकालो, पहन लो वो। अद्विक कहाँ जा रहे हो आप?
और राखी देने।
क्या क्या जोर से बोलो ना।
राखी। राखी।
हाँ कहाँ?
मार्केट में जा रहे म्हणा राखी लाने के लिए।
माही?
हाँ।
<laughs> दोनों भी भाई बहन जा रहे हैं राखी लेने।
हाँ बुदू बुदू रे एकदा लावून घे ना असं बघू मला।
हाँ।
हां अच्छा छान. तर मी कसं मास्क लावलं, तू पण लावावं लागते.
हाँ।
बस एवढं चालते ना?
नहीं तो कोरोना होते।
<laughs>
<laughs>
लोकांना कोरोना होईल, मला कोरोना होईल।
मग पोलीस कुठं मारते?
इथे मारते।
कोरोना होते।
पोलीस कुठे मारते आधी?
माझे बाळा निवडून आले पप्पा।
आधी पोलीस कुठे मारते मग?
इथे मारते, इथे मारते।
कुठे मारते पोलीस?
पप्पा तू इथून बोलू कसं शकतो?
कसं बोलू शकतो?
तू जसं बोलू शकते तसं पप्पा बोलू शकते।
आधी?
पप्पा ते मास्क।
बच्चे और ये गए थे राखी लाने, तो मैं सोचा सारे घर के काम करके नहा लिया था। उसके बाद मम्मी का कॉल आया कि हम लोग पहुंचने वाले हैं, तो मैंने सोचा चलो जल्दी जल्दी से रेडी हो जाती हूँ, वो लोग सब आ जाएंगे तो फिर और जल्दबाजी हो जाएंगी, सारी चीज़ें मुझे जल्दी जल्दी करनी पड़ेगी, तो इसीलिए मैं रेडी होने लग गई थी यहाँ पे और बहुत जल्दी जल्दी रेडी हुई थी। सबसे पहले मैंने टोनर लगा लिया है, उसके बाद मैंने ये लैक्टोकैलामाइन लगाया है जो ऑयली स्किन के लिए आता है। ये प्राइमर का काम भी करता है। मैंने ज़्यादा मेकअप नहीं किया था, सिंपल सा मेकअप किया था, बस NYB की बीबी क्रीम लगाई थी और फिर उसके बाद जो लिपस्टिक है वो मैंने लगाई थी 9 to 5 की, जो वेटलेस मैट मूज लिपस्टिक होती है वो लगाई थी। और उसके बाद ये NYB का काजल लगा रही हूँ। मस्कारा तो आपको पता ही है, मेबेलिन का मस्कारा लगाया था और सिंपल सी रेडी हुई थी और लाइनर लगाया था। एक्चुअली लाइनर लगाने के बाद मुझे याद आया कि मुझे थोड़ा सा हल्का सा शाइन देने के लिए आई शेडो लगाना चाहिए, तो मैंने आई शेडो उसके बाद ऊपर से लगाया। फिर मन भी नहीं कर रहा था ऊपर से लगाने का, फिर भी मैंने थोड़ा सा हल्का हल्का सा लगा लिया। ये इसमें वाइन शेड है वो अप्लाई किया है और बस रेडी हो गई थी।
और अभी पूरी तरह से रेडी नहीं हुई हूँ मैं, सिंपल सी रेडी हुई हूँ, मतलब यही होने वाला है, सिर्फ इयरिंग्स वगैरह पहन लूँगी बाद में थोड़ी देर के बाद। अभी अभी पूजा की है, एक्चुअली आज सोमवार है तो सोमवार की पूजा भी करनी थी, तो इसीलिए जल्दबाजी थी थोड़ी, तो आपसे बात नहीं कर पाई, तो इसीलिए सिंपल सी रेडी हुई हूँ। और माही और अद्विक गए थे राखी लाने और घर वाले सब आने वाले थे, तो इसीलिए जल्दी जल्दी करना पड़ा। घर वाले पहुँच भी गए थे, मतलब भाई वगैरह, भाभी और मम्मी वगैरह आई है, वो आ भी गए थे, फिर भी मेरा काम ख़त्म नहीं हुआ था, बट मैंने जल्दी जल्दी किया। अभी मेरी पूजा वगैरह हो गई है और माही और अद्विक और राखी लेके भी आ गए हैं, तो बस अभी राखी बांधनी है। और माही अद्विक को रेडी कर दो, नहीं तो फिर मैं कर दूंगी, और आप भी रेडी हो जाओ बेटा, जल्दी से राखी बांधेंगे, क्योंकि जो मेरा भाई है उसे भी यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि भाभी का मायका यही है, तो उसे भी उसके ससुराल जाना है, मतलब भाभी के मायके जाना है, तो वहाँ पर उसको भी राखी बांधनी है भाभी को, उसके भाई को, तो इसीलिए वो भी जाने वाले हैं, तो जल्दी जल्दी करना पड़ेगा मुझे। तो पहले ना बाकी की तैयारी करती हूँ, खाने की भी तैयारी करनी है, तो खाने की तैयारी बाद में करूँगी। वैसे वो कल ही आने वाले थे घर वाले सब, 4 दिनों से लॉकडाउन था, सिटी बंद थी, इसी वजह से वो लोग कल नहीं आ पाए, तो आज आए हैं, अभी थोड़ी देर पहले आए हैं, 1 घंटा पहले। और मैंने तब तक पूजा वगैरह कर ली, सब कुछ हो गया मेरा अभी, तो बस राखी की तैयारी करूँगी। तो चलिए पहले राखी की थाली वगैरह निकालती हूँ, उसके बाद मिलती हूँ आपसे। नारियल की बर्फी और ये मैसूर पाक और ये
शेंगदाण्याची बर्फी।
मूंगफली की बर्फी और लड्डू। बाप रे बाप, इतनी सारी मिठाई हो गई आज तो। और ये मेरी मम्मा। <laughs> एक्चुअली घर से काफ़ी सारी मिठाई मम्मी लेके आई थी और इन्होंने बाहर से भी लाई थी। मैंने गुलाब जामुन भी घर पे बनाए थे और ये चॉकलेट्स वगैरह काफ़ी सारी मिठाई हो गई थी। तो यहाँ पर मैं एक्चुअली तैयारी कर रही हूँ खाने की, क्योंकि छोटा वाला भाई बोल रहा था कि उसको जो गाड़ी है उसकी थोड़ा सा गाड़ी का प्रॉब्लम हो रहा है, तो इसीलिए वो रिपेयरिंग के लिए डालना है, तो वो रिपेयरिंग के लिए डालने गया था। तो बोल रहा था कि शाम को हम लोग राखी बांधेंगे, क्योंकि सब लोग फिर शाम को आ जाएंगे। श्रीकांत भी नहीं आया था, तो श्रीकांत भी शाम को आने वाला था उसकी ड्यूटी करके, तो इसीलिए फिर मैंने सोचा चलो साथ में ही राखी बांधे तो अच्छा लगता है। इसीलिए फिर वो बोल रहा था कि सुबह तो हम दोनों ही रहेंगे, फिर शाम को और श्रीकांत फिर लेट आएगा, तो इसीलिए फिर साथ में ही हम लोग सब राखी बांधेंगे। तो मैंने सोचा चलो हम लोग वैसे ही करेंगे। तो यहाँ पर फिर खाने की तैयारी करने लग गए थे। यहाँ पर मैं बना रही हूँ बूंदी का रायता। एक्चुअली जो मेरी भाभी है वो मुझे दही फेंट के दे रही है और हम लोगों ने साथ में खाना बनाया था तो जल्दी बन गया था। एक्चुअली मेरा खाना बना ही नहीं था, वो लोग आ गए थे। और सुबह ना मेरा झाड़ू पोछा और ये क्लीनिंग में ही लग जाती हूँ तो बहुत लेट हो जाता है यार। मुझे लगा था मैं आज जल्दी जल्दी करूँगी और उसके बाद फिर खाना भी बना के रखूँगी इनके लिए, ये जब आएंगे तो मेरा खाना रेडी रहेगा। बट मम्मी लोग घर से जल्दी ही निकल गए थे तो इसीलिए जल्दी ही यहाँ पे पहुँच गए थे और मेरी क्लीनिंग एंड ऑल में <laughs> बहुत टाइम निकल गया। फिर उसके बाद हम लोगों ने साथ में मिलके खाना बनाया ना, ज़्यादा खाना बनाने में टाइम नहीं लगा, बट फिर भी हो ही जाता है, एक टेंशन रह ही जाता है वो, तो बहुत जल्दी जल्दी किया। फिर भाभी और मम्मी और सभी खाना बनाने में लग गए थे। एक्चुअली यहाँ पर मैं जीरा राइस बनाती हूँ। एक्चुअली आज ना जो मेनू था तो वो जीरा राइस, बटर पनीर मसाला और बटर पनीर मसाला की भी तैयारी कर रही हूँ मैं साथ में। जीरा राइस लगा दिया है, मतलब राइस लगा दिया है यहाँ पे, और उधर मैं बटर पनीर मसाला की तैयारी कर रही हूँ। बूंदी भी भिगो के रखी तो बूंदी का रायता भी बनाने वाली हूँ। तो इधर मेरी भाभी मुझे वो फेंट के दे रही थी, पहले दही फेंट के दे रही थी, तो मैंने बूंदी का रायता भी बना लिया था। यहाँ पर बटर पनीर मसाला बन के रेडी था और बस खाना ही परोस रहे थे हम लोग। बस जब तक हम लोग प्लेट्स रेडी कर, मम्मी ने इधर फिर पापड़ और वो रह गया था, क्या बोलते हैं, पकोड़े रह गए थे, पापड़ फ्राई करने रह गए थे और पकोड़े फ्राई करने रह गए थे। तो फिर मम्मी ने उधर घोल बनाया पकौड़ों का और मैंने यहाँ पर फिर पापड़ वगैरह फ्राई किए मम्मी ने। फिर उसके बाद मम्मी, मैंने काम छोड़ दिया, वो मम्मी ही करने लगी और मम्मी ने कर दिया। उसके बाद पकौड़े भी फ्राई कर दिए मम्मी ने और हम लोगों ने फिर थाली वगैरह परोसी, मेरी भाभी ने थाली परोसी। उसके बाद ये लोगों ने खाना खाया, तो यहाँ पर भाभी थाली ही परोस रही है और बहुत टेस्टी खाना बना था। एक्चुअली मेरे भाइयों को ना मेरे हाथों से बना हुआ जीरा राइस और पनीर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, तो इसीलिए आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत बार जब भी मेरे भाई वगैरह आते हैं तब मैं पनीर और जीरा राइस ही बनाती हूँ ज़्यादातर। उनको ना मीठे से कोई लेना देना नहीं रहता है क्योंकि उनको मीठा ज़्यादा पसंद नहीं है, इसीलिए मैंने सिंपल से गुलाब जामुन बनाए थे। और बस यहाँ पर ये जो थाली है वो रेडी हो गई है इनकी। ये है आज का राखी स्पेशल लंच और बहुत टेस्टी बना था एक्चुअली। तो आप लोगों के साथ इससे पहले रेसिपी शेयर की है सब चीज़ों की, तो इसीलिए मैंने आज रेसिपी शेयर नहीं की। सभी ने मिलके खाना बनाया और बहुत जल्दी जल्दी बनाया, तो रेसिपी शेयर भी नहीं कर पाती थी आज। तो बस यहाँ पर हम लोग लंच कर लेंगे, पहले जेंट्स लंच कर रहे हैं यहाँ पे, तो उसके बाद हम लोग लेडीज़ लंच कर लेंगे। उसके बाद मिलती हूँ आपसे लंच करने के बाद।
एक्चुअली खाना वगैरह हो गया है हमारा और अभी माही राखी बांधने वाली है भाई को उसके। और हम लोग ना, मतलब मैं अपने भाई को राखी बांधने वाली हूँ शाम को, क्योंकि अभी उन लोगों को कहीं बाहर जाना था, तो इसीलिए वो लोग बोल रहे थे कि सभी लोग शाम को आएंगे। श्रीकांत वगैरह भी नहीं आया है अभी तक, तो सभी लोग शाम को आएंगे, तो राखी मैं शाम को ही सभी को बांधूंगी। तो यहाँ पर माही ने अभी रेडी कर दी है, पहले थाली निकाली थी मैंने और वो वैसी ही रही थी, तो अभी माही ने और रेडी कर दी। 1 मिनट में घी डालती हूँ उसमें।
ओके मम्मा।
एक्चुअली कब से माही वेट कर रही है कि उसके भाई को कब राखी बांधेंगी। और ये जो गिफ्ट्स है ये अद्विक ने लाए हैं माही के लिए। एक्चुअली ये लोग अभी सुबह गए थे ना, तो माही को लेके दिए है उसके पापा ने अद्विक की तरफ से। तो ये गिफ्ट में मतलब इसमें क्या है पता नहीं, अभी ओपन करके माही दिखा देगी आपको बाद में। तो और ये राखी की तैयारी, हाँ पिछले बार डोरेमोन की थी, अभी ये वाली लाई है।
अद्विक की स्पेशल राखी थी।
क्या है ये माही?
गणपति भगवान और
हाँ वो भीम नहीं, ये है, हाँ हनुमान जी है, हाँ हनुमान जी और गणपति भगवान के।
भीम नहीं है, गणपति भगवान और हनुमान जी शायद से।
तो वो राखी लाई है इस बार अद्विक के लिए, अद्विक की पसंद की लाई है। पिछली बार भी अद्विक की पसंद की राखी थी अद्विक के लिए, इस बार भी। और हम लोगों का खाना हो चुका है, तो बस अभी एक्चुअली खाना ना मतलब आज थोड़ा सा लेट ही हुआ है, अभी बज रहे हैं 2। और हमें ना डीमार्ट में भी जाना है। मेरा छोटा भाई और ये गया है उसकी गाड़ी के लिए, थोड़ा सा गाड़ी का काम करना है तो उसके लिए गए हैं। और हमें को कुछ सामान लेना था डीमार्ट से, तो डीमार्ट जाके आते हैं। इसी वजह से माही को बोला कि मैंने पहले राखी आप बांध लो अद्विक को, और उसके बाद हम लोग डीमार्ट निकल जाएंगे। तो चलो माही करो जल्दी से।
मम्मा आपकी अंगूठी चाहिए।
तो बस यहाँ पर बच्चों का Rakshabndhan हो रहा है। और एक्चुअली माही को हमेशा मैं बताती हूँ कि पहले टीका लगाया जाता है, फिर अक्षत लगाई जाती है, ये सारी चीज़ें उसको हमेशा बताना पड़ता है। और अद्विक का हमेशा की तरह ये अद्विक बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है और एक्चुअली बस उस टाइम तक एक्साइटेड रहता है जब तक नहीं बांधती, और थोड़ी देर के बाद राखी निकाल भी देता है। और रेशम की राखी रहती है ना, बहुत जल्दी निकल जाती है। उसको ना लगता है कि टाइट हो रही है, टाइट हो रही है, तो ऐसे करके उसने दिन भर राखी बांधी माही ने, उसको वो निकालते जा रहा था और ये बांधते जा रही थी, तो ऐसे करके उनका पूरा दिन राखी बांधने में और निकालने में ही चला गया। तो यहाँ पर अद्विक का सारा ध्यान मिठाई की तरफ ही है पिछले बार के जैसा। और बस ये मिठाई मतलब उसका पता नहीं क्या होता है कि जब भी मिठाई घर पे आती है ज़्यादातर उसका ध्यान मिठाई में ही रहता है। जब तक वो पूरी मिठाई ख़त्म नहीं कर देता तब तक उसका ध्यान उसी में रहता है। बस अभी गिफ्ट्स देने का टाइम आ गया है और माही वेट ही कर रही थी कि कब देगा अद्विक उसको गिफ्ट्स। तो बस यहाँ पर माही का हो गया है Rakshabndhan और उसके बाद अभी माही गिफ्ट्स खोलेगी और आपको दिखाएगी कि क्या दिया है अद्विक ने।
ये माही आपकी पसंद क्या है या अद्विक की पसंद क्या है?
दोनों के।
दोनों के नहीं, आपकी पसंद के होंगे। अरे वाह, अभी इसमें क्या रखोगे आप? खुद का सामान।
अधिक
अरे देखना ध्यान से। अरे वाह, बस निकल चुके हैं डीमार्ट जाने के लिए। यहाँ पर अद्विक देखो, अद्विक का मैचिंग मास्क देखो। अद्विक आपका मास्क दिखाओ मैचिंग वाला। ओ
एक्चुअली आजकल ऐसा चल रहा है यहाँ पे डीमार्ट में, क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ हो रही है डीमार्ट में, तो इस तरह से ये सर्कल बनाए हैं और यहाँ पर मतलब लाइन लगानी पड़ रही है। तो इतनी बड़ी लाइन थी कि आपको क्या बताऊँ, मतलब राखी के दिन भी इतनी बड़ी लाइन थी। और मम्मी को कुछ यहाँ से सामान लेना था, एक्चुअली महालक्ष्मी वगैरह होती है घर पे, तो उसके लिए सामान लेना था यहाँ से, तो इसीलिए मैं मम्मी हमेशा ही यहाँ से ही सामान लेके जाती है, आपको तो पता ही है, मैं हमेशा शेयर करती हूँ आपके साथ। और दूसरे दिन उन लोगों को कुछ जाना भी था, तो इसीलिए फिर उनको जल्दी जल्दी आज ही लेना पड़ा सारा सामान, इसीलिए हम लोग फिर जल्दी से आ गए थे यहाँ पे। और जल्दी जल्दी हम लोगों ने इतना सारा सामान लिया, क्योंकि मम्मी ने पहले ही लिस्ट बना के लाई थी, तो इसीलिए इतना ज़्यादा ढूंढना नहीं पड़ा। जल्दी जल्दी हम लोगों ने सामान लिया और फिर यहाँ पर इतना देर तक पहले खड़ा रहना पड़ा। फिर उसके बाद हम लोग अंदर गए, उसके बाद जल्दी जल्दी से सामान लिया। 1-2 घंटे मैंने भी अपने घर के लिए थोड़ा सा ले लिया था, मुझे जो जो चाहिए था। उसके बाद फिर हम लोग गए थे नर्सरी में, क्योंकि मम्मी को नर्सरी से भी यहाँ पर थोड़े से पौधे वगैरह लेने थे, क्योंकि उनके यहाँ पे कुछ भी अभी तक ओपन नहीं हुआ है, नर्सरी वगैरह ये सारी चीज़ अभी तक ओपन नहीं हुई है, तो इसीलिए मम्मी सोच रही थी कि यहाँ से ही लेके जाए। अभी बारिश का मौसम है, इसी मौसम में पौधे अच्छे से बढ़ते हैं, इसी मौसम में लगाए जाते हैं, तो वहाँ पर अभी कब ओपन होगा सारा कुछ और कब क्या होगा, तो इसीलिए मम्मी सोच रही थी कि यहाँ से ही लेके जाए। तो मम्मी ने कुछ पौधे लिए थे, मैंने भी अपने घर के लिए कुछ पौधे लिए थे, वो मैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में आपको दिखाऊंगी कि मैंने कौन से पौधे लिए थे। मम्मी ने गुलाब वगैरह के पौधे लिए थे और बहुत सारे लिए थे मम्मी ने भी। तो यहाँ पर बहुत थक गए थे हम लोग और मौसम भी इतना ख़राब हो गया था, मतलब इतनी ज़्यादा प्यास लग रही थी, इसीलिए फिर सब लोगों ने नारियल पानी पिया, तब जाके हमें अच्छा लगा। यार इतनी ज़्यादा मौसम ख़राब हो गया था, पहले तो बच्चों को ही दे दिया था ये पानी, और क्योंकि बच्चों को इतनी ज़्यादा प्यास लग रही थी तो बच्चों को ही पहले दिया, फिर उसके बाद हम लोग भी आए, फिर हम लोगों ने भी फिर नारियल पानी वगैरह पिया। इतना ज़्यादा गंदा मौसम हो गया था, धूप नहीं थी एक्चुअली, बट इतनी ज़्यादा गर्मी हो रही थी कि आपको क्या बताऊँ। इसी वजह से हम लोगों ने सबने फिर नारियल पानी पिया। उसके बाद फिर हम लोग घर पे आए और यहाँ पर अद्विक सारी वो चीज़ें लेके घूम रहा था, मतलब जो हमने डीमार्ट से उसको थोड़े से ख़रीद के दी थी। फिर घर पे आने के बाद मैं जल्दी जल्दी से रेडी हुई, उसके बाद ना फेस वॉश किया, रेडी हुई थोड़ी सी, और उसके बाद मैंने जल्दी जल्दी से फिर राखी बांधी सबको। एक्चुअली इन लोगों को जाना भी था, उसको भी जाना था मेरे भाभी को घर पे उसके, तो इसीलिए फिर जल्दी जल्दी किया फिर सारा कुछ। श्रीकांत भी आ गया था तब तक, हम लोग जब डीमार्ट से आए थे तो श्रीकांत भी आ गया था। तो मैं और ये और मेरा छोटा भाई वहाँ पर गया था उसकी गाड़ी रिपेयर करने के लिए, तो वो भी वहाँ पर ही आ गए थे नर्सरी में, तो हम लोग फिर साथ में ही घर पे आ गए थे। तो फिर यहाँ पर आने के बाद Rakshabndhan सेलिब्रेट किया और उसके बाद फिर ये दोनों मतलब मेरे भाई और भाभी गए थे उसके मायके में, क्योंकि मेरे भाभी के घर वाले भी उसका वेट कर रहे थे काफ़ी देर से, तो इसीलिए फिर वो छोड़ के आ गया था उसे वहाँ पर उसके मायके में। और तो बस यहाँ पर बड़ों से स्टार्ट किया था मैंने, मतलब ये सबसे बड़ा भाई है, फिर ये सबसे छोटा भाई है, फिर श्रीकांत, ऐसे करके सबसे बड़े से स्टार्ट किया था। कभी छोटे से स्टार्ट करती हूँ, कभी बड़े से स्टार्ट करती हूँ। अभी एक्चुअली आप लोगों को मैंने बताया नहीं बताया पता नहीं, बट मेरे यहाँ पे मैं अकेली बहन हूँ तो इसीलिए बहुत सारे भाई हैं मुझे और सारी लाइन लग जाती है एक साथ। अभी इस बार तो इतने सारे नहीं आए थे, बट अगर घर पे जाओ ना, मेरे मायके अगर जाती हूँ ना तो पूरे भाई इकट्ठा हो जाते हैं। मेरी मासियों को भी बेटी नहीं है तो फिर मेरे मासी के बेटे भी हो जाते हैं, तो बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं। यहाँ पर श्रीकांत ने पूरे महाराष्ट्र स्टाइल से राखी बंधवाई थी। एक्चुअली ये जो टोपी है हमारे महाराष्ट्र में पुराने जो लोग हैं वो डेली पहनते थे, तो कोई प्रोग्राम रहता है तो अभी भी पहनी जाती है, मतलब कोई पूजा वगैरह रहती है तो पहनी जाती है। इसीलिए श्रीकांत ने ये पूरे महाराष्ट्रन स्टाइल से राखी बंधवाई थी इस बार, और उसके सिर पे ये टोपी रह ही नहीं रही थी, तो हम लोग बहुत ज़्यादा हंस रहे थे, उसे बार बार गिरे जा रही थी। और यहाँ पर फिर जो मेरी भाभी है उसने भी इनको राखी बांधी थी, तो ये उनका Rakshabandhan चल रहा है। फिर उसके बाद वो अपने मायके चली जाएगी।
हे गाइस, हो गया है Rakshabandhan celebration और अभी बज रहे हैं शाम के 7:30। तो चलिए इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ और मिलती हूँ अच्छे से नए ब्लॉग में आपसे। I hope आपको ये छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना, शेयर भी कर देना अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। इसके साथ मेरे दो और चैनल है, तो आप चाहो तो मुझे वहाँ पर भी सब्सक्राइब कर सकते हो। दोनों चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और इंस्टा का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप चाहो तो मुझे वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हो। चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट ब्लॉग में आपसे। Till then bye bye, take care and love you all, bye.